Hello friends, welcome to Parcham classes. आज का सेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, आप सभी को पता है parcham classes लेकर आ रहा है NCERT सीरीज। इस NCERT में मैं आपको General Science यानी क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्व तक की जो भी General Science, चाहे वो फिजिक्स हो, वो केमिस्ट्री हो, बायोलॉजी हो, उन सारे टॉपिक्स को मैं कवर करूंगा आपके साथ NCERT में, जहां हम लोग रियल NCERT से डाटा लेंगे, उनको यहाँ हम चीज़ों को समझेंगे, उनको इजी वे में चीज़ों को तैयार करेंगे। पीसीएस में, UPSC में कैसे एग्जाम में क्वेश्चंस बनते हैं, आपकी और एग्जाम्स को कैसे कवर करता है, चाहे वो CDS हो, General Science जहां रोल आपको देखेगा वहां ये सीरीज आपकी बहुत हेल्प करने वाली है। सेशन को बहुत अच्छे से देखना है। मैंने ये जितने भी सोर्सेज लिए हैं वो रियल, चाहे वो क्लास नाइन्थ हो, क्लास टेंथ हो, क्लास सिक्स, सेवन्थ, एट। देखिए, एक थोड़ा सा General Science में जब हम लोग स्टडी करते हैं तो हमारा जो डाउट है वो और क्लास सब्जेक्ट की कंपैरिजन में थोड़ा अलग है कि हम क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक में और अदर सब्जेक्ट में देखें, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, तो वो ऑलमोस्ट कवर किया जाता है। बट साइंस में क्या है, क्लास इलेवेंथ को बहुत कम एक टॉपिक सिर्फ कवर होगा जो सिर्फ बायोलॉजी का होगा, ठीक है। अगर मैं ये कहूँ क्लास इलेवेंथ में भी सिर्फ बायोलॉजी कवर होगी, फिजिक्स केमिस्ट्री को हम लोग कवर नहीं करते हैं, वो हमारी General Science का पार्ट नहीं है जो हमारी UPSC, State PSC या और कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में नहीं पूछे जाते। जो बेसिक मैं कहूँ NCERT, वो क्लास नाइन्थ और क्लास टेंथ को कवर होती है, ठीक है। साथ में कुछ पार्ट बायोलॉजी में क्लास इलेवन से भी होता है, जैसे ह्यूमन फिजियोलॉजी है, प्लांट्स और प्लांट की मॉर्फोलॉजी है, ठीक है। इसके साथ साथ जैसे ऑर्गेनिज्म का क्लासिफिकेशन है वो क्लास इलेवन से हम लोग लेते हैं, कुछ ह्यूमन फिजियोलॉजी भी हम लोग क्लास इलेवन से लेते हैं, लेकिन ज़्यादातर पार्ट क्लास नाइन्थ और क्लास टेंथ भी हम लोग इसमें कवर करते हुए आपको देखेंगे। ऐसा कोई भी पॉइंट नहीं होगा जो क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ में होगा वो सब कुछ कवर करेंगे। बट एक बेसिक आइडिया मैंने दे दिया है कि हमारा NCERT क्या है। अब क्लास सिक्स, सेवन, एट इन तीनों क्लासेस में अगर हम देखें, साइंस का उतना ज़्यादा पार्ट नहीं है। जो चैप्टर साइंस के हैं वो कहीं ना कहीं क्लास नाइन्थ में उन्होंने बेसिक फॉर्म में कवर कर लिया है और हम बेस लेकर चलेंगे क्लास सिक्स, सेवन, एट का। आज के सेशन से ही आपको पता लगेगा कि हम किस बेसिस पे इसकी बात कर रहे हैं। सबसे पहले अगर मैं ये कहूँ कि हम लोग फिजिक्स की बात करें तो फिजिक्स में आज का सेशन फिजिक्स को डेडिकेटेड है। जैसे मैं कहूँ क्लास नाइन्थ की बात करते हैं, क्लास नाइन्थ में जैसे फर्स्ट चैप्टर फिजिक्स का फर्स्ट चैप्टर वो है motion. देखिए क्लास नाइन्थ की बुक NCERT की ये है, ये क्लास नाइन्थ की NCERT आपको बताएं, और इसमें वैसे जो फिजिक्स का अगर देखें तो पहला चैप्टर motion है, ठीक है।
और अगर हम बात करें कि और जो चैप्टर्स हैं उसमें केमिस्ट्री और बायोलॉजी को कवर किया है। जैसे इसमें फर्स्ट चैप्टर अगर मैं कहूँ तो मैटर और इट्स सराउंडिंग, दूसरा है is matter around us pure, atoms and molecules, ये तीन चैप्टर्स हैं, तीनों केमिस्ट्री के हैं। उसके बाद हमारा आता है यहाँ पर motion, फिर है फोर्स। अब motion से रिलेटेड ये आपको पता है force, law of motion, Newton के लॉ, जहाँ न्यूटन के फर्स्ट सेकंड थर्ड लॉ के बारे में बात करेंगे, एग्जाम्पल्स के बारे में बात करेंगे। आज के लेक्चर में हम लोग motion को शुरू भी करेंगे। ग्रेविटेशनल फोर्स, ग्रेविटी क्या है इसके बारे में बात करेंगे, अर्थ की ग्रेविटी क्या है, ठीक है, अर्थ के रोटेशन से क्या ग्रेविटी इफेक्ट होता है, क्या न्यूमेरिकल्स ग्रेविटी से बनते हैं, ग्रेविटेशनल फोर्स से बनते हैं। अर्थ में हम लोग देखेंगे ग्रेविटी कैसे वैल्यू करती है, अदर प्लेनेट चाहे मून पे हो, जुपिटर पे हो, वहाँ से किस तरह से डिफरेंट है ग्रेविटी अर्थ की ग्रेविटी से, उनको देखेंगे, उनका कंपैरिजन करते हुए चीज़ों को समझेंगे, यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशनल को देखेंगे। उसके बाद हम करेंगे वर्क और एनर्जी। आपको पता है ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, केमिस्ट्री में थ्योरी भी बहुत बनती है और ऐसे क्वेश्चंस भी पीवाईक्यूज बहुत बनते हैं जहां कंफ्यूजन क्रिएट होता है, ठीक है। हम बात करेंगे साउंड की। देखिए साउंड से पहले मैं आपको जो कवर करूंगा वो करूंगा वेव, ठीक है, कि वेव क्या है, कितने टाइप की होती है, मैकेनिकल वेव क्या है, ठीक है, नॉन मैकेनिकल वेव क्या होती है, इनवर्स ट्रांसवर्स वेव होती है, साउंड कैसी वेव है, लॉन्गिट्यूडनल वेव है, कैसी वेव है, साउंड कैसे इफेक्ट करता है चीज़ों को, साउंड से जो न्यूमेरिकल, जैसे हम बात करते हैं कि साउंड किस तरह से वर्क कर रहा है और सॉलिड्स में किस तरह बिहेव करता है, किसमें ज़्यादा साउंड की स्पीड ज़्यादा होती है, इस तरह के क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा बनते हैं। क्लास टेंथ में जैसे इंपॉर्टेंट टॉपिक यहाँ बनते हैं, आपको पता है लाइट एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। यहाँ हम लाइट को समझेंगे, मिरर को देखेंगे, लेंस को देखेंगे, इन सारी चीज़ों को कवर करेंगे। इलेक्ट्रिसिटी के बारे में बात करेंगे, ओम्स लॉ की बात करेंगे, ठीक है, पैरेलल कॉम्बिनेशन, ठीक है, सीरीज कॉम्बिनेशन के बारे में देखेंगे, वहाँ से भी आपको पता है एक न्यूमेरिकल बनता है, उसके बारे में बात करेंगे। मैग्नेटिक इफेक्ट या इलेक्ट्रिक करंट के बारे में बात करेंगे इलेक्ट्रिसिटी के साथ, और उसके साथ क्या मैग्नेटिक इफेक्ट होते हैं उनको देखेंगे। तो एक पूरी सीरीज हम लोग फिजिक्स की इसमें करने वाले हैं। नेक्स्ट सेशन केमिस्ट्री और फिर बायोलॉजी का होगा, तो वहां भी ये बताया जाएगा कि कौन-कौन से टॉपिक्स कवर होंगे। आज का टॉपिक हम लोग कनेक्ट करते हैं ताकि आप ये समझ पाएं कि हम लोग कवर क्या करने वाले हैं और किस तरह से चीज़ों को कवर करेंगे। अगर मैं आज का टॉपिक की बात करूं तो वो है motion. बहुत अच्छे से देखना है motion क्या है, और इतना अच्छे से रिलेट करना है कि आप इसको फिजिक्स को जो कहीं ना कहीं जो कॉम्प्लिकेटेड है, जो नॉन साइंस के स्टूडेंट्स होते हैं उनके लिए फिजिक्स थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड सब्जेक्ट है, लेकिन मैं आपसे प्रॉमिस कर रहा हूँ अगर आप इस एनसीईआरटी को पूरा समझेंगे और हम एक वर्ड टू वर्ड, देखो एनसीईआरटी की स्टडी का सबसे बेसिक फायदा क्या है, एनसीईआरटी का सबसे अच्छा फायदा ये है कि हम लोग जब SSC, रेलवे या डायरेक्ट कभी फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी पढ़ते हैं तो कॉन्सेप्ट नहीं पढ़कर हमारा पर्पज ये रहता है कि हम डायरेक्ट पीवाईक्यू सॉल्व कर लें और हमें वही क्लासेस अच्छी लगने लगती हैं, फिर हमारी हैबिट हो जाती है। हमें नहीं पता होता कि ऐसा इसका आंसर ए क्यों है, बस हमें पता होता है कि ये स्केलर क्वांटिटी क्यों है, ये नहीं पता, बस हमें पता है कि ये स्केलर क्वांटिटी होती है, ये वेक्टर क्वांटिटी होती है, ये सर्कुलर motion है, ये रोटेशनल motion है, ये लीनियर motion है, स्ट्रेट लाइन motion है, बस हमें डायरेक्ट आंसर होता है। लेकिन यहाँ हम लोग पेज की एनसीईआरटी की वन टू वन लाइन को डिस्कस करने वाले, ध्यान रखना मैं यहाँ एक चीज बोल रहा हूँ, एक तो होता है सिर्फ पढ़ना, है ना, हम तो हम लाइन टू लाइन पढ़ने वाले हैं जहां आपको हर एक वर्ड का मतलब पता होगा। जैसे अगर मैं बात करूं कि motion क्या है, motion क्या है, देखिए जब हम डेली रूटीन लाइफ में देखते हैं तो हम ऑब्जेक्ट को देखते हैं कि कुछ ऑब्जेक्ट क्या है रेस्ट में है और कुछ ऑब्जेक्ट हैं motion में, यानी ऑब्वियसली बात है दो ही स्टेट बनती है। कोई जैसे हम केमिस्ट्री में देखते हैं कि तीन स्टेट होती है, जैसे सॉलिड, ठीक है, लिक्विड और गैस, ठीक है। ऐसे ही फिजिक्स के भी दो स्टेट्स होती हैं, या तो कोई ऑब्जेक्ट क्या होगा रेस्ट में होगा या कोई ऑब्जेक्ट क्या होगा motion में होगा। तो रेस्ट और motion दो स्टेट होती हैं। In physics there are two states, first rest या stationary and second motion. Rest और motion क्या है? हम मैं ये कहूँ कि ये एक लैपटॉप मेरे सामने रखा है और मैं अभी भी ये यहीं रखा है, मैं दोपहर में जब आऊँगा आफ्टरनून में तभी भी ये रखा हुआ मिलेगा, मैं इवनिंग में जब आऊँगा तभी भी ये लैपटॉप रखा हुआ रहेगा। तो मैं ये कहूँगा कि ये लैपटॉप रेस्ट में है, ठीक है, क्योंकि इसकी पोजीशन चेंज नहीं हो रही है। बट अगर मैं बात करूं बर्ड्स की, बर्ड्स फ्लाई करते हैं, बिल्कुल सर करते हैं। फिश स्विम करती है, तैरती है, ये वही एग्जाम्पल तो एनसीईआरटी में। या मैं कहूँ कि मेरी पूरी बॉडी में जो ब्लड का सर्कुलेशन है वो हो रहा है, यानी ब्लड फ्लो कर रहा है, ठीक है। अगर मैं बात करूं ये प्लेनेट, ये मॉलिक्यूल्स, ये स्टार्स, ये गैलेक्सीज, ये सब क्या है? ये सब है motion में। क्यों और क्या डेफिनेशन है motion की? अगर मैं यहां से यहां चलकर जा रहा हूं, इसका मतलब मैं क्या हूं? मैं motion में हूं, ठीक है। यानी हमारे डेली रूटीन लाइफ में किसी न किसी ऑब्जेक्ट की दो पोजीशंस ही हो सकते हैं, या तो वो रेस्ट में हो सकता है या वो क्या हो सकता है, motion में हो सकता है। अब motion और रेस्ट क्या है, रेस्ट और motion क्या है?
देखो, if the position of an object does not change as time passes, then it said it to be rest. ये कह रहा है कोई ऑब्जेक्ट की जो पोजीशन है, जैसे मान लीजिए मैं ये कहूं कि ये बुक है और ये बहुत टाइम से यहाँ रखी है, एक सेकंड, दो सेकंड, तीन सेकंड, चार सेकंड, अब तक ये बुक क्या है, ये जो बुक है ये रेस्ट में है क्योंकि टाइम के साथ इसकी पोजीशन चेंज नहीं हुई है। लेकिन अगर ये ऐसे होती चल रही होती तो आप कहते हैं ये बुक motion में है, क्योंकि जैसे जैसे टाइम निकल रहा है इससे ऐसे इसकी पोजीशन भी चेंज हो रही है। Motion की दो डेफिनेशंस हैं, ठीक है। Motion की दो डेफिनेशंस हैं। एक है an object is said to be motion. एक ऑब्जेक्ट को कब motion बोलेंगे? When it position change continuously with respect, किसके रेस्पेक्ट में? To a space stationary object taken as reference point. अब एक वर्ड निकल कर आ गया, क्या निकल कर आया? कह रहे हैं reference point. Reference point, sir reference point क्या है? रेफरेंस पॉइंट ये है, जैसे मैं ये कहूं कि ये ए है, ठीक है, और ये है बी, ये ए से बी टेन मीटर है, ठीक है। जब ए, अब टेन मीटर किसके रेस्पेक्ट में है? बी कितना है? टेन मीटर है ना ए से। अगर ये एक के रेस्पेक्ट में है ना, यानी यहाँ रेफरेंस पॉइंट क्या है? ए है, यहाँ रेफरेंस पॉइंट क्या है? ए। अगर मैं आपको ये कह दूं कि ठीक है ये टेन मीटर है, तो आप बोलोगे ना क्या, कहां से, इसकी कोई मतलब हुआ नहीं ना, क्योंकि किसी भी इसके लिए क्या करना पड़ेगा, इसके लिए हमें ये देखना पड़ेगा कि जो ऑब्जेक्ट की पोजीशन है जो चेंज हो रही है वो किसके रेस्पेक्ट में हो रही है, है ना। तो यहाँ क्या होगा, यहाँ रेफरेंस पॉइंट क्या होगा, यहाँ रेफरेंस पॉइंट होगा, यहाँ ए से टेन मीटर क्या है, बी की पोजीशन है। तो यहाँ ए क्या है, जो रेफरेंस पॉइंट हो गया। तो यहाँ ऑब्जेक्ट की जो पोजीशन चेंज हुई है, ये ए यहां से चलकर बी तक गया, ठीक है, इसका मतलब क्या है, ये ऑब्जेक्ट motion में है। हम रेफरेंस पॉइंट के बेसिस पे कह सकते हैं। और इस ऑब्जेक्ट की पोजीशन चेंज होने में किसके रेस्पेक्ट, टाइम के रेस्पेक्ट में, तो कुछ तो कुछ तो टाइम लगा होगा ना इस ऑब्जेक्ट को यहां से यहां आने में, मान लीजिए एक मिनट लग गया, ठीक है। तो यहां क्या है, ये टाइम के रेस्पेक्ट में पोजीशन चेंज हो गई है। तो motion की दो डेफिनेशन है, an object is said to be motion when it position changes continuously with respect to a stationary object, जिसको हम रेफरेंस पॉइंट लेंगे। या मैं ये कहूं ये फिनोमेना है कि which is object change it position with respect to time, time के रेस्पेक्ट में, जैसे बर्ड्स फ्लाई करते हैं, ठीक है, ये सब चीजें फ्लाई कर रही हैं। देखो an object can be rest, किसके, ठीक है। अब देखो यहां कह रहा है कि एक चीज क्या है, सेम टाइम में किसी पर्सन के लिए रेस्ट भी हो सकती है और किसी पर्सन के लिए क्या हो सकती है, motion भी हो सकती है, ठीक है। अब कुछ चीजों को सिर्फ हम वैसे ही फील कर पाते हैं, जैसे मैं कहूं कि पत्तियां हिल रही हैं, हिल रही हैं ना, जैसे सनराइज, सनसेट, ठीक है, सूर्य उदय होता है, सूर्यास्त होता है, वेदर चेंज होता है, सीजन चेंज होते हैं, ये किस वे, ये motion ही तो है, लेकिन हम इनको इनडायरेक्ट वे से समझते हैं, हम इनको डायरेक्टली देख नहीं पाते इन मोशंस को। जैसे हम कहते हैं कि अर्थ motion में है, लेकिन हम इसको फील नहीं कर पा रहे। तो ये चीज रेस्ट में है या motion पे, ये किस बात पे डिपेंड करती है। अब एक बात समझना, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बहुत इंपॉर्टेंट। अगर मैं ये कहूं, इस इमेज से आप समझना कि एक यहां एक पर्सन खड़ा है इस पेड़ के नीचे, ठीक है, यस, ये पर्सन है और एक बस यहां से निकल रही है। कोई ऑब्जेक्ट motion में हो सकता है, ठीक है। अब मैं ये कहूं, ये पर्सन इस गाड़ी की तरफ, इस बस की तरफ देखता है कि देखता है कि ये जो पर्सन है, ये गाड़ी चल रही है, तो ये सोचता है कि ये पर्सन क्या है, ये पर्सन है motion में, क्योंकि गाड़ी चल रही है, गाड़ी क्या है, ये पर्सन motion में है, ठीक है। और इस पर्सन के लिए ये ट्री क्या है, ये पर्सन के लिए ट्री है, उसको लगता है पेड़ चल रहा है, motion में है, ठीक है। लेकिन इस पर्सन के लिए ये पर्सन और इस पर्सन के लिए ये पर्सन क्या है, ये तो कहेंगे तो रेस्ट में है। तो कोई पर्सन किसी के लिए रेस्ट में हो सकता है और वही पर्सन किसी लिए क्या हो सकता है, motion में हो सकता है। जैसे मैं और आप एक बस में बैठे हैं, मैं आपके साथ बैठा हूं, आधे घंटे का हमने सफर किया, दिल्ली से जयपुर मुझे जाना है, तीन घंटे लगेंगे, ठीक है। मैंने देखा कि आप दो घंटे से मेरे सामने बैठे, तो मेरी नजर में आपकी पोजीशन क्या है, रेस्ट में है, ठीक है, और आपकी नजर में मैं motion. लेकिन हम जब बस में बैठे हैं तो वहीं रोड साइड देखते हैं, किसी पेड़ के पास में एक पर्सन खड़ा है, वो आपको जाते हुए देख रहे हैं, तो उसकी नजर में आप क्या हो, motion में हो, हो ना। तो कोई ऑब्जेक्ट किसी की ऑब्जर्वेशन से देखते हैं तो कोई पर्सन motion में है और वही पर्सन किसी के लिए रेस्ट में भी हो सकता है, यानी ये देखने वाले पे डिपेंड करता है, ऑब्जर्वर पर डिपेंड कर रहा है कि कोई चीज motion पे है या रेस्ट पे है, ठीक है। मोशंस, ये जो भी मोशंस हैं वो कॉम्प्लेक्स होते हैं, ठीक है। अब एक चीज देखो, ये जो भी मोशंस हो रहे हैं ये दो तरीके से हो सकते हैं, या तो ये स्ट्रेट लाइन में motion हो सकता है, ठीक है, हो सकता है, ये सर्कुलर motion हो सकता है, ये रोटेशनल motion हो सकता है, ठीक है, ये वाइब्रेशन हो सकते हैं, हो सकता है ना। तो ये अलग-अलग हो सकता है, ठीक है। ये जो motion से डिफरेंट टाइप के मोशंस हो सकते हैं, कुछ सर्कुलर motion होगा, स्ट्रेट लाइन motion होगा, वाइब्रेशनल motion होगा, रोटेशनल मोशंस होंगे। इन सारी चीजों के बारे में वन टू वन हम स्टडी करने वाले हैं। लेकिन आज का लेक्चर डिपेंड होगा स्ट्रेट लाइन motion, यानी एक सीधी रेखा पे, एक सीधी लाइन पे, स्ट्रेट लाइन के motion के बारे में आज हम लोग डिस्कस कर रहे हैं।
अब देखिए, हम बात करते हैं कुछ बेसिक पॉइंट्स के बारे में। उससे पहले मैं आपको एक स्टोरी सुनाता हूँ। मान लो एक ऑब्जेक्ट है, एक ऑब्जेक्ट है, हमने ये सुना है ना, हम कभी कहीं जाते हैं, स्टेशन से हम उतर गए, हम पूछते हैं आपकी कहीं पोस्टिंग हो गई, आप जॉब लगे किसी स्कूल में। आपने पूछा स्टेशन पर रेलवे स्टेशन आ गया, रेलवे स्टेशन। आपने पूछा भैया ये स्कूल है, ठीक है, उसने कहा हाँ है, तो बोलेगा कहाँ है वो स्कूल, तो कहेगा भैया नॉर्थ साइड से दो किलोमीटर चले जाओ, ठीक है, नॉर्थ के टू किलोमीटर चले जाओ, आपको स्कूल आ जाएगी। यहाँ जो मैंने रेलवे स्टेशन लिया, ठीक है, रेलवे स्टेशन क्या है, यहाँ रेलवे स्टेशन रेफरेंस पॉइंट क्या है, यहाँ रेलवे स्टेशन क्या है, रेफरेंस पॉइंट है। हम इसको ओरिजिन पॉइंट भी बोल सकते हैं, जहाँ से ओरिजिन हुआ है, ठीक है। तो क्या हुआ, किसी ऑब्जेक्ट की पोजीशन के लिए हम क्या यूज करते हैं, रेफरेंस पॉइंट यूज करते हैं कि उस ऑब्जेक्ट की पोजीशन क्या है। स्ट्रेट लाइन Motion के बारे में समझते हैं। देखो स्ट्रेट लाइन Motion क्या है। अगर मैं यहां स्ट्रेट लाइन में बात करूं, देखो हम स्ट्रेट लाइन Motion के लिए एक चीज समझते हैं, एक एग्जांपल हम लोग यहां लेते हैं, ठीक है। बहुत अच्छे से देखना है क्योंकि पॉइंट अगर क्लियर होना बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। स्ट्रेट लाइन Motion क्या है, देखो मैंने यहां से स्टार्ट किया, ठीक है, यहां स्टार्ट किया होगा। मान लो यहां एक पॉइंट ले लेता हूं ए, यहां एक पॉइंट ले लेता हूं बी और यहां एक पॉइंट ले लेता हूं सी। या मैं ऐसे करता हूं, यहां मैं सी पॉइंट ले लेता हूं, यहां बी पॉइंट ले लेता हूं और यहां ए पॉइंट ले लेता हूं, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं सिंपल तरीके से, ध्यान रखना बहुत अच्छे से। मान लो ये किलोमीटर की बात करते हैं तो ये five kilometre, ten kilometre, fifteen kilometre, twenty kilometre, twenty five kilometre, thirty kilometre, thirty five, forty, forty five, fifty, fifty five, fifty five, sixty, sixty five, seventy, ऐसा मान लेते हैं हम लोग। हमने ये ले लिया। हमने कहाँ से स्टार्ट किया हमारा, हमने यहाँ से स्टार्ट किया जीरो से, यानी ओ से स्टार्ट किया हमारी, ठीक है। हम चलने लगे स्ट्रेट लाइन, यानी एक सीधी रेखा की बात कर रहे हैं, ठीक है। मुझे जाना है ए तक, तो मुझे जब ए तक मैं अपना डिस्टेंस कवर करूंगा, ठीक है, तो कितना हो गया सेवेंटी किलोमीटर, ठीक है। और मैं ए से वापस आता हूं आपका सी तक, मान लो, तो सी तक कितना है, ये ट्वेंटी फाइव है, सेवेंटी में से ट्वेंटी फाइव गए तो कितना हो गया फोर्टी फाइव।
एक चीज बताओ, आप गए, आपने 70 किलोमीटर डिस्टेंस कवर किया, आप जाकर वापस आए, आपने 45 किलोमीटर कवर किया। 45 समझ गए ना, क्योंकि यहाँ से 70 के रिटर्न आ गए कितना, इतना, तो इसका मतलब 45 रिटर्न आ गए। अगर मैं आपसे पूछूँ कि बताओ उसने कितना डिस्टेंस कवर किया, क्या पूछ रहा हूँ मैं आपसे, मैं पूछ रहा हूँ कि कितना डिस्टेंस इसने कवर किया है। तो डिस्टेंस कवर करने के लिए क्या करना पड़ेगा, टोटल डिस्टेंस, तो 70 प्लस 45 एंड 105 किलोमीटर आपने डिस्टेंस कवर किया। ये तो क्या हो गया, हमने एक ओरिजिन पॉइंट जीरो से स्टार्ट किया और फिर हम पहुँचे सी बी को कवर करते हुए अपने पॉइंट ए तक, और वापस हम रिटर्न आए बी को कवर करते हुए सी तक। तो टोटल डिस्टेंस हमें पता लग गया। हम डिस्टेंस, किसी ऑब्जेक्ट को डिस्टेंस के लिए हम कोई न्यूमेरिकल वैल्यू बताते हैं 70 किलोमीटर, हमने बदल लिया ना। क्या हमें इसके लिए कोई डायरेक्शन की जरूरत पड़ी? नहीं ना। आप कोई पूछे आपको बताओ दिल्ली, आप जयपुर गए कितने किलोमीटर हुआ, तो आप क्या बोलते हो? सिंपल सोच के देखो, आप बोलते हो 200 किलोमीटर होगा सर लगभग, है ना, 200 किलोमीटर। हमने बोला, हमने इसके बारे में डायरेक्शन के बारे में बात की कि सर मैंने 200 किलोमीटर नॉर्थ की तरफ गया। जनरल वे में हम नहीं बोलते ना, क्योंकि हमें जब डिस्टेंस बताना हो कि वो कितना डिस्टेंस पे है, तो हम वो यहाँ एक न्यूमेरिकल वैल्यू लेते हैं और उसमें डायरेक्शन की रिक्वायरमेंट नहीं होती। तो ऐसी क्वांटिटीज जिसमें न्यूमेरिकल वैल्यू से इसका रिप्रेजेंटेशन हो जाता है, फिजिकल है ना, फिजिकल क्वांटिटीज उनका है ना, जो न्यूमेरिकल वैल्यू क्या है वो एक मैग्नीट्यूड है, ठीक है। अगर मैं एक बात करूँ कि मैं ओ ऑब्जेक्ट से, यहाँ ओ था, ठीक है, यहाँ से स्टार्ट की मैंने मेरी जर्नी, मैंने यहाँ शुरू किया था, ये मेरा रेफरेंस पॉइंट था, मैंने ओ से ए पर गया, वापस ए पर आया। अगर कोई आपसे पूछ ले कि बताओ displacement कितना होगा, displacement क्या होता है सर? देखो displacement की एक ही डेफिनेशन समझ में आएगी आपको, एक ही पॉइंट है displacement का, बहुत इजी है। displacement क्या है आप एक सेकंड में समझ जाओगे। displacement एक्चुअल में होता है फाइनल पोजीशन और इनिशियल पोजीशन जो है, क्या क्या बात कर रहा हूं, फाइनल पोजीशन और इनिशियल पोजीशन। अब फाइनल पोजीशन कौन सी? फाइनल पोजीशन ये वाली सी पर, ठीक है, और इनिशियल शुरुआत कहां की थी? इनिशियल पोजीशन हमारी ओ वाली। तो फाइनल पोजीशन और इनिशियल जो पोजीशंस है, है ना, उस मिनिमम डिस्टेंस को क्या कहते हैं? displacement बोलते हैं। तो यहां displacement कितना हो गया? यहां displacement हो गया आपका 40 25। क्या हो गया यहाँ displacement कितना हो गया? 25 हो गया displacement, क्योंकि यहाँ फाइनल और क्या पूछा है, दोनों चीज पूछे कि फाइनल पोजीशन और इनिशियल पोजीशन के बीच क्या है, मिनिमम डिस्टेंस क्या है, displacement है। अब कंफ्यूजन यहां ना displacement पे है ना डिस्टेंस पे। displacement और डिस्टेंस तो इजीली आपने आइडेंटिफाई कर लिया कि सर ये displacement है और ये डिस्टेंस है। अब एक बात समझो, बहुत अच्छे से समझना पड़ेगा। अगर मैं ये बात बोलता आपको, मान लो ए एक पर्सन है जो चलता है यहां से अपने ओरिजिन पॉइंट से और जाकर पहुंचता है बी तक, ठीक है, और बी से वापस ए तक आ जाता है, और जहां या ए और बी का डिस्टेंस है टेन किलोमीटर। तो बताओ जो ये पर्सन है, जो राम है, मान लीजिए ये राम है, राम ने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया? तो आप कहेंगे सर टेन किलोमीटर वो गया था, ठीक है, टेन किलोमीटर वो गया था, तो टेन किलोमीटर, और सर टेन किलोमीटर वो वापस आ गया तो टेन किलोमीटर, तो सर इसने टोटल डिस्टेंस कवर किया ट्वेंटी किलोमीटर। बिल्कुल सही है, डिस्टेंस एकदम परफेक्टली है। अगर मैं पूछूं कि बताओ उसका displacement क्या है, displacement क्या है, तब आप क्या होगे सर, displacement यहां पर क्या होगा, जीरो, क्योंकि इनिशियल पोजीशन और फाइनल पोजीशन का डिफरेंस क्या है, जीरो है। ए से स्टार्ट किया था और ए पर ही आकर रुक गया, तो क्या हुआ, यहाँ इनिशियल पोजीशन और फाइनल पोजीशन के बीच डिफरेंस क्या है, जीरो। ठीक है, तो डिस्टेंस और displacement क्या हो सकते हैं, डिस्टेंस और displacement हो सकते हैं जीरो, ध्यान रखना। अब एक चीज यहां और समझने वाली चीज है, क्या क्या है, हमने डिस्टेंस और displacement के बारे में बात की। The distance travel by an object the length of the actual path, ठीक है, जो हमने एक्चुअल पाथ की बात कर ली, स्केलर क्वांटिटी है, क्योंकि डिस्टेंस में क्या है, स्केलर और वेक्टर क्वांटिटी का देखो झंझट यहां समझो क्या है। देखो इसके बारे में भी हम बात करते हैं, मैंने कहा ना आपको छोटी छोटी चीजें के बारे में बात करेंगे। फिजिकल क्वांटिटीज, अब फिजिकल क्वांटिटीज भी दो टाइप्स की होती हैं, एक तो होती है स्केलर, है ना, स्केलर और वेक्टर, स्केलर क्वांटिटी होती है, ठीक है। अब स्केलर क्वांटिटी और वेक्टर क्वांटिटी, ठीक है। अब देखना आप इसमें भी गलतियां नहीं करोगे कभी भी, ठीक है। Those quantities which can be measured, है ना, all those quantity which can be measured, वो क्या होती हैं, फिजिकल क्वांटिटीज क्या होती हैं, फिजिकल क्वांटिटीज वो होती हैं आप जिनको क्या कर सको, मेजर कर सको, जिनको आप मेजर कर सको, माप सको, ठीक है, मापन कर पाओ उनका, मेजर कर पाओ, उन सारी क्वांटिटीज को फिजिकल क्वांटिटीज कहते हैं। जैसे, जैसे आप किसी के लेंथ को मेजर कर सकते हैं, बिल्कुल सर कर सकते हैं। किसी के मास को मेजर कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। टाइम को मेजर कर सकते हैं, कर सकते हैं। टेम्परेचर को मेजर कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। फोर्स को मेजर कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। फोर्स को मेजर कर सकते हैं, वर्क को मेजर कर सकते हैं, इन सारी चीजों को मेजर कर सकते हैं। इसलिए all those quantity which can be measured वो क्या है, फिजिकल क्वांटिटीज है। ये सारे एग्जांपल्स लेंथ है, इतनी लेंथ हो सकती है, ये अब इतना मास का हो सकता है, इतने टेम्परेचर का हो, इस समय टेम्परेचर हो सकता है, इतना फोर्स न्यूटन फोर्स हो सकता है, इतना वर्क हो सकता है, ये सब मेजर हो सकते हैं। इनकी पहली बात है स्केलर क्वांटिटी और दूसरी है वेक्टर क्वांटिटी। अब स्केलर क्वांटिटी की बात करते हैं। स्केलर क्वांटिटी यानी हम इसमें डायरेक्शन की बात नहीं करते, बस इतनी सी बात तो सबसे पहले याद रखनी है। आ, फिर scalar quantity are not dependent on direction. किस पे डिपेंडेंट नहीं होती? डायरेक्शन पे डिपेंडेंट नहीं होती, ठीक है, डायरेक्शन पे डिपेंडेंट नहीं होती, यानी डायरेक्शन रिक्वायरमेंट होती। फिजिकल है ना, scalar quantity can be described only by magnitude, ठीक है, मैग्नीट्यूड, इनमें डायरेक्शन की जरूरत नहीं होती, सिर्फ मैग्नीट्यूड की जरूरत होती है, बिल्कुल सही है। जैसे लेंथ, अब लेंथ में क्या है, आप बोलोगे 10 सेंटीमीटर, 5 मीटर, 10 किलोमीटर, मास है ना इतना मास, टाइम 10 सेकंड, 20 सेकंड, 50 सेकंड, 1000 सेकंड, 10 घंटे, 20 घंटे। केवल आपको क्या जरूरत पड़ी, एक मैग्नीट्यूड की, है ना, एक न्यूमेरिकल वैल्यू की बात करनी पड़ रही है। Temperature 30 degree, 40 degree, 50 degree, 50 kelvin, 100 kelvin, 500 kelvin, सिर्फ आपको एक मैग्नीट्यूड की बात करनी पड़ रही है, डायरेक्शन की बात नहीं करनी पड़ रही है ना। हम मास में देखते हैं, मास में इसकी रिक्वायरमेंट होती है। डेंसिटी की बात करते हैं तो डेंसिटी पे भी किसकी जरूरत नहीं होती, डायरेक्शन की रिक्वायरमेंट नहीं होती। Scalar quantities are not dependent on direction, scalar quantity can be described only by magnitude. Examples हमने बात कर दी, length, mass, time, temperature, density. पर जब वेक्टर की बात करते हैं, वेक्टर की बात करते हैं, it is depend on the both direction as well as magnitude. जैसे फोर्स, सबसे अच्छा एग्जांपल है फोर्स। अब फोर्स आपने लगाया, आपने लगाया 10 न्यूटन का फोर्स। फोर्स में की एक डायरेक्शन होती है, होती है ना। जैसे मैंने कोई बोतल का ढक्कन खोलना है, उसकी डायरेक्शन होनी चाहिए तभी वो खुलेगा। अगर आपने उसकी डायरेक्शन सही नहीं है तो नहीं खुलेगा ना, कितना भी जोर लगा दो और पैक हो जाएगा। इसलिए मैं इसमें क्या होती है, किसी ऑब्जेक्ट को पुश करना हो तो उसमें 10 फोर्स का डायरेक्शन की वैल्यू होती है, है ना। अगर डायरेक्शन नहीं सही है तो फिर नहीं है, क्योंकि फोर्स की जब बात कर रहे हैं तो दोनों चीजों की बात कर रहे हैं, डायरेक्शन की बात कर रहे हैं, मैग्नीट्यूड की बात कर रहे हैं। बट क्या हम जब ये बोलते हैं 10 मीटर, 10 सेंटीमीटर, 15 सेकंड, 5 घंटे, 10 किलोमीटर, ये यूनिट्स क्या है? ये जो पीछे सेंटीमीटर, क्या सोचो, मैं 10 सेंटीमीटर, अगर मैं 10 सेंटीमीटर ना बोलूं और मैं सिर्फ 10 बोलूं तो आप पता लगा पाओगे कि मैं क्या बात कर रहा हूं? नहीं बात कर पाऊं ना। सिस्टम ऑफ यूनिट्स, किसकी बात कर रहा हूं? सिस्टम ऑफ यूनिट्स।
बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, छोटे छोटे पॉइंट जो शायद आप भूल चुके होंगे या हम जिनको गौर नहीं करते, इसलिए हमारे फिजिक्स ऐसे ऐसे होती है, फिर ऐसे ऐसे होती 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 इतना बड़ा बना लेती है कि हमें अंदर आने से भी डर लगता है। सिस्टम ऑफ यूनिट्स में ये यूनिट्स ही तो हैं। यूनिट्स क्या हैं? यूनिट्स वो टूल्स हैं जिनको यूज करके आप फिजिकल क्वांटिटी को इफेक्टिवली मेजर कर सकते हो। अब 10 सेंटीमीटर तो आपने इजीली बता पा रहे हो 10 सेंटीमीटर, ये यूनिवर्सल स्टैंडर्ड है, ठीक है। आप यहां 10 सेंटीमीटर बोल दो कि एक मुझे एक पेंसिल देना हो 10 सेंटीमीटर की होनी चाहिए, और आप यूएसए में जाके बोल दो, चाइना में जाके बोल दो, इंग्लैंड में जाके बोल दो, एक स्टैंडर्ड साइज होगी, ये 10 सेंटीमीटर इतना ही होता है सब जगह, ठीक है। तो वो टूल्स जिनका यूज करके आप फिजिकल क्वांटिटी को, फिजिकल क्वांटिटी को याद आ गया, फिजिकल क्वांटिटी को इफेक्टिवली मेजर कर पाए, वो क्या है, यूनिट्स होती हैं। Measurement of physical quantities are expressed in term of units. Units के टर्म में हम करते हैं, जैसे एसआई यूनिट्स बोलते हैं, स्टैंडर्ड है ना, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड, ठीक है। ये पूरे जो हमारा जो पूरा अर्थ है या पूरा जो कंट्रीज का जो है ग्रुप है या इस ग्लोबल लेवल पर हम देखते हैं तो स्टैंडर्डाइज है, स्टैंडर्ड सिस्टम है यूनिट्स का। पूरे जितने भी कंट्रीज हैं वो सब इसको क्या करते हैं, फॉलो करते हैं। जैसे मैं कहूँ लेंथ में बात करेंगे किलोमीटर में, मीटर में, सेंटीमीटर में, मास में बोलेंगे ग्राम में, किलोग्राम में। आप किसी को बोलो कि 10 ग्राम का है तो इंग्लैंड में बोलो, जर्मनी में बोलो, है ना, ऑस्ट्रेलिया में बोलो, सब जगह एक ही वैल्यू है, ठीक है, क्योंकि यूनिवर्सल स्टैंडर्ड है, ठीक है। अब देखिए यहां क्या क्या चीजें हमने देखी। हमने देखा कि स्केलर क्वांटिटी, वेक्टर क्वांटिटी की हमने बात की। हमने देखा कि कैसे एक जो motion है वो क्या है, रेफरेंस पॉइंट क्या होता है, स्ट्रेट लाइन में motion कैसे होता है, स्ट्रेट लाइन में हमने डायरेक्शन और डिस्टेंस की बात की। ध्यान रखना, मैं ये पूछ रहा हूं आपसे, डिस्टेंस क्या जीरो हो सकता है? डिस्टेंस जीरो हो सकता है क्या? ये बताओ, डिस्टेंस जीरो हो सकता है? नहीं। अगर मैं बात करूं डिस्टेंस की, डिस्टेंस अभी, लेकिन displacement जीरो हो सकता है। क्या हो सकता है? displacement जीरो हो सकता है। displacement क्या हो सकता है? जीरो हो सकता है। हमने देखा ना, अगर जिस इनिशियल पोजीशन से वो ऑब्जेक्ट चलना स्टार्ट होता है, अगर वो ही वापस लौटकर उसी पोजीशन पे आ जाए, यानी फाइनल पोजीशन भी वही हो, तो क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। तो फाइनल पोजीशन और इनिशियल पोजीशन के डिफरेंस को क्या बोलते हैं? बिल्कुल डिस्टेंस displacement बोलते हैं। जैसे मैं ये कहूं यहां से ए से चलकर बी तक जाना है, ठीक है, अब ऐसे घूम के जाओगे ऐसे, ठीक है, ये तो हो गया डिस्टेंस। displacement क्या है? ये मिनिमम डिस्टेंस, ठीक है, मिनिमम डिस्टेंस। अब एक चीज और देखो, ओडोमीटर, एक एनसीईआरटी में एक क्वेश्चन बना था अभी, पीसीएस में क्वेश्चन आया था, एमपीपीएससी में पूछा गया था, ठीक है, एमपीपीएससी में पूछा गया था। बहुत सारे स्टेटमेंट दिए हुए थे और इन्होंने बताना था कि कौन सा स्टेटमेंट में से सही है। उसमें एक क्वेश्चन ये भी था कि स्पीड के लिए वहां थोड़ा फंसाया था, एक ऑप्शन सी जो था, ए बी सी में सी ये था कि जो व्हीकल्स होते हैं उनकी स्पीड को ओडोमीटर द्वारा क्या किया जाता है, कैलकुलेट किया जाता है। तो ये स्टेटमेंट गलत था, क्योंकि एक तरह से जो इलेक्ट्रिक व्हीकल होते हैं, ठीक है, या जो व्हीकल होते हैं उनमें डिस्टेंस को देखने के बाद कितने डिस्टेंस चल गई है, ठीक है, हम देखते हैं ना यार ये तो सौ किलोमीटर चल गई है हमारी गाड़ी, ये किससे पता लगाते हैं हम? ओडोमीटर से। ओडोमीटर क्या है, एक ऐसा इक्विपमेंट्स है जो हमें, जो व्हीकल्स होते हैं, है ना, उनमें लगा होता है और वो बताता है कि हमने कितना डिस्टेंस कवर कर लिया है ओडोमीटर। जैसे यहाँ से दिल्ली से अगर मैं कहूँ कि उड़ीसा मुझे जाना है, भुवनेश्वर मुझे जाना है, तो लगभग कितना है, 1850 किलोमीटर है। तो जैसे आप वहां पहुंचोगे वहां दिखाने लगेगा कि ये इतनी किलोमीटर। तो आपने किसमें देखा, ओडोमीटर में आपने इसके बारे में बात की। अब हमने motion तो बात कर ली, लेकिन motion में एक प्रॉब्लम है। Motion सिर्फ इतना सा नहीं है, motion दो तरह का होता है, यूनिफॉर्म motion और नॉन यूनिफॉर्म motion. एक समान गति वाले और अलग-अलग समान गति वाले, असमान गति वाले, या यूनिफॉर्म और नॉन यूनिफॉर्म, यहां कंफ्यूजन क्रिएट होगा और इसी कंफ्यूजन को क्रिएट नहीं होने देंगे हम लोग। देखो क्या है, मान लिया कि कोई स्ट्रेट लाइन में चल रहा है, कोई स्ट्रेट लाइन यहां से है, मैं ऐसे स्ट्रेट लाइन में चलना स्टार्ट करता हूँ, स्ट्रेट लाइन में मैंने हर एक सेकंड में, मान लो मैंने हर एक सेकंड में दस मीटर, फिर अगले सेकंड में दस मीटर, उसके अगले सेकंड में दस मीटर, उसके अगले सेकंड में दस मीटर, तो मैंने क्या किया, हर एक सेकंड में, यानी एक टाइम ड्यूरेशन में मैंने की एक फिक्स डिस्टेंस को कवर किया। हर एक सेकंड में टेन मीटर, हर एक सेकंड में ट्वेंटी मीटर, कोई हो सकता है कोई बहुत तेज होगा तो वो हर एक सेकंड में फिफ्टी मीटर कवर कर रहा होगा। तो कोई ऑब्जेक्ट एक टाइम इंटरवल में एक फिक्स ड्यूरेशन को कवर करता है तो वो यूनिफॉर्म डायरेक्शन है। देखो, an object is to be uniform, उसको यूनिफॉर्म motion कब कहेंगे, if the travel equal distance. तो हमने इक्वल डिस्टेंस की, हर माने हर सेकंड टेन मीटर को कवर किया in equal travel of time, और एक पर्टिकुलर हर एक सेकंड में कवर किया, तो ये क्या है, ये, ये है यूनिफॉर्म motion. लेकिन नॉन यूनिफॉर्म motion क्या है, जैसे डेली रूटीन लाइफ में, जैसे मुझे बोला मम्मी ने कि जाओ और सब्जियां लेकर आनी है, मैं गया यहाँ से बस स्टैंड में थोड़ा ट्रैफिक है, फिर कोंदर में ट्रैफिक मिल गया, सब्जी मंडी में ट्रैफिक मिल गया। मैंने दस मीटर में, मान लो मेरे घर से हंड्रेड मीटर है, है ना सब्जी मार्केट, और मुझे वो जाने में पाँच मिनट लगे, आप थोड़ी देर बाद में जाओगे, हो सकता है आपका भाई गया और उसको जाने में आठ मिनट लग गए, और है ना, और रात को लेट नाइट आपके पापा गए, वो तीन मिनट में पहुँच गए। ये किस बात पे डिपेंड कर रहा है? कि ट्रैफिक पे डिपेंड कर रहा है। हमारे डेली रूटीन लाइफ में यूनि है ना, नॉन यूनिफॉर्म मोशन है, ठीक है। हम ट्रैफिक में फंस जाते हैं, किसी पार्क, पार्किंग, इन सब में फंस जाते हैं। तो क्या है, हम एक पर्टिकुलर डिस्टेंस को कवर करने के लिए अलग-अलग टाइम लगता है। An object is said to be non uniform motion कब कहेंगे? If the travel unequal distance in equal travel of time, है ना। एक पर्टिकुलर टाइम में आप क्या ऐसे समझो कि मुझे जाना है, मैंने एक मीटर में, एक मिनट में, है ना, सौ मीटर कवर किए, किसी ने पचास मीटर कवर किए, किसी ने बीस मीटर कवर किए, किसी ने दस मीटर कवर किए, है ना, एक सेकंड में अलग-अलग हो सकते हैं, कभी ज्यादा हो सकती है, कभी कम हो सकती है। तो क्या है, अनइक्वल डिस्टेंस को कवर किया एक इंटरवल ऑफ टाइम में, ठीक है, क्योंकि कुछ ऑब्जेक्ट धीरे चलेंगे, कुछ फास्ट चलेंगे, वो ऑब्जेक्ट की रेट ऑफ motion अलग-अलग हो सकती है, अलग-अलग टाइम इंटरवल में अलग-अलग रेट हो सकती है motion की। तो इसको समझना पड़ेगा ये क्या है। Speed is a body is defined as a distance traveled by the body in unit time. एक यूनिट टाइम में कोई जो डिस्टेंस ट्रेवल किया किसी ट्रेवलर ने, वो क्या है, वो स्पीड है। अब स्पीड तो है, स्पीड की ऐसा यूनिट क्या होती है, मीटर पर सेकंड। क्या होती है, मीटर पर सेकंड होती है। इसकी दूसरी यूनिट देखो, आप इसको ये समझने को रखूंगा। देखो स्पीड की बात कर रहे हैं, ठीक है, एक टाइम इंटरवल में जितना डिस्टेंस कवर करेंगे, ठीक है, एक पर्टिकुलर टाइम डिस्टेंस में, है ना, जितना टाइम, जितना डिस्टेंस हम कवर करेंगे उसकी रेट ऑफ motion हमें निकालनी पड़ेगी। यानी स्पीड की बात कर रहे हैं कि कोई ट्रेवलर, कोई पर्सन है, वो जितना डिस्टेंस कवर करेगा, ठीक है, एक यूनिट टाइम में, वो क्या है, वो स्पीड है। और स्पीड की ऐसा यूनिट होती है मीटर पर सेकंड, ऐसा लिखा जाता है, ठीक है। इसको आप मीटर पर सेकंड लिख सकते हैं, ठीक है, आप इसको ऐसे ही लिख सकते हैं। अब देखो यहां एक लाइन में समझ में आ जाएगा। जब मैं बोलूं कि स्पीड, आपकी गाड़ी की स्पीड क्या थी, सोचना, तो आप कहोगे 50 किलोमीटर पर आवर। क्या आपने डायरेक्शन की बात की यहां? स्पीड में नहीं करते ना। इसका मतलब क्या है, ये एक स्केलर क्वांटिटी है। आ रहा है समझ में? Yes, it can be zero और पॉजिटिव। ये देखो जीरो भी हो सकती है, स्पीड खड़ी हो गाड़ी तो स्पीड में नहीं होगी, जीरो स्पीड भी हो सकती है, और ये ज्यादा भी हो सकती है, पॉजिटिव भी हो सकती है, बट ये नेगेटिव नहीं हो सकता। ऐसा नहीं हो सकता ना कि स्पीड नेगेटिव हो जाए, नेगेटिव स्पीड नहीं हो सकती ना। ये एक स्केलर क्वांटिटी है, बिल्कुल सही है। ये जीरो भी हो सकती है, पॉजिटिव हो सकती है, बट ये कभी नेगेटिव नहीं हो सकती।
Okay, if a body cover equal distance in equal time intervals, ठीक है, however small the intervals may be, then it said to be have uniform speed. अब बिल्कुल सही है। अब आपकी स्पीड 50 किलोमीटर पर आवर है, ठीक है, ठीक है, तो क्या है, आपने एक इक्वल टाइम में, ठीक है, यहां देखना बहुत अच्छी बात बोल रहा है, आपने इक्वल डिस्टेंस कवर किया इक्वल टाइम में, इसका मतलब आपकी स्पीड क्या है, यूनिफॉर्म है। अगर आपने अनइक्वल डिस्टेंस कवर किया एक किसी पर्टिकुलर इक्वल टाइम में, तो क्या है, ये नॉन यूनिफॉर्म स्पीड है। तो ये तो motion और स्पीड का आपको समझ में आ रहा है कि हाँ, लेकिन ऐसा हम डेली रूटीन लाइफ में नहीं हो सकता कि एक यूनिफॉर्म स्पीड से चलता रहे। कभी स्पीड ज़्यादा होगी, कभी कम होगी ना, कभी 50 किलोमीटर की स्पीड होगी, कभी 20, फिर थोड़ी स्पीड बढ़ाई, फिर कम होगी। तो हमें, हमें कोई पूछे कि किस स्पीड से गए थे, तो हम क्या बोलते हैं, एवरेज मान भाई 70-80 तो चल ही रही थी, यही बोलते हैं। यानी हम बात करते हैं हमेशा एवरेज स्पीड की। आपको समझ में आने लगा, आपको बहुत बहुत अच्छे से समझ में आने लगा। अब एवरेज स्पीड तो क्या एवरेज स्पीड कैसे निकालते हैं भाई, कितना टोटल डिस्टेंस, कितना डिस्टेंस कवर किया और आपने टोटल टाइम कितना लगाया, तभी तो होगा। अब टी यहां पर टाइम है, कितना टाइम कवर किया, डिस्टेंस, टोटल डिस्टेंस को एस से कवर करते हैं। और स्पीड की बात करते हैं तो स्पीड क्या है, एस अपॉन टी, ये फॉर्मूला हम यूज करते हैं। बिल्कुल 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 बहुत अच्छे से। अब देखो एक चीज करते हैं, हम बात करते हैं, मान लो कोई ऑब्जेक्ट है वो 16 मीटर है, वहां गया और वापस आया, ठीक है, तो 16 किलोमीटर, 16 मीटर गया, 16 मीटर आया, तो टोटल कितना मीटर हुआ, 32 मीटर इसने टोटल ट्रेवल किया, ठीक है। और उसको जाने में लगे 4 सेकंड, आने में लगे 2 सेकंड, ठीक है, तो कितना हो गया, 6 सेकंड लगे। तो टोटल अगर मैं डिवाइड करूं तो क्या आ जाएगा, टोटल आ जाएगा 5.33 मीटर पर सेकंड, ऐसा आ जाएगा। तो ये एवरेज क्या होगी, स्पीड होगी, क्योंकि हम किसी भी ऑब्जेक्ट की एवरेज स्पीड हमें काम आती है, ठीक है सर, बिल्कुल एवरेज स्पीड ही हमें काम आती है। अब देखो हमने सारी बातें की थी, हमने वन टू वन करके मैंने आपको बताया था कि कैसे हम डेली रूटीन लाइफ में चीज़ों को देखते हैं, कैसे वन टू वन लाइफ में पक्षी उड़ते हैं, रेस्ट और motion में कैसे चीज़ें होती हैं, चाहे वो atoms, molecule, planet, star, car, ये सब कैसे स्विम करते हैं, हम डेली रूटीन लाइफ में motion को कैसे फील करते हैं, इसके बारे में बात की थी। फिर हमने रेस्ट और motion के बारे में वन टू वन करके हमने चीज़ों को देखा था।
अब एक चीज और थोड़ा सा फील करेंगे आप। देखो, जब हमने बात की थी स्पीड के बारे में तो इट गिव एन आइडिया, ये हमें एक आइडिया देती है और हाउ स्लो और faster the body is moving, कि कोई ऑब्जेक्ट कैसे फास्ट और स्लो मूव कर रहा है, ये हमें आइडिया देता है क्या एक स्पीड। ठीक है, यानी हमें एक स्पीड एक क्या आइडिया देती है, स्पीड हमें बताता है कि कोई जो ऑब्जेक्ट है, कोई ऑब्जेक्ट कैसे स्लो है और फास्ट है, कितना स्लो और फास्ट है, ये बात वो हमें बताता है कि उसकी क्या है। ठीक है, स्पीड के लिए, स्पीड के लिए बहुत चीज जरूरी होती है। स्पीड के लिए दो चीजें जरूरी है। स्पीड क्या होती है? स्पीड होती है डिस्टेंस अपॉन टाइम। स्पीड क्या है? जितना डिस्टेंस है उसके डिवाइड करेंगे टाइम में। और ऐसा यूनिट क्या होती है? अब जो भी ऐसा यूनिट होगी स्पीड की वो होगी मीटर पर सेकेंड। हम कहते हैं ना टेन मीटर पर सेकेंड की स्पीड से चल रहा है, है ना, ऐसा यूनिट वो क्या है? मीटर पर सेकेंड। स्पीड की बात की, स्पीड एक क्या है? Scalar quantity. स्केलर क्वांटिटी क्या होती है? क्योंकि इसकी, इसकी सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है, ठीक है, इसकी कोई डायरेक्शन नहीं होती। लेकिन स्पीड के साथ साथ आपको वेलोसिटी की बात करते हैं। वेलोसिटी बहुत अच्छे से समझना है, बहुत गौर से देखना, बहुत अच्छी चीज है। अब समझो वेलोसिटी क्या है। स्पीड हमें मैग्नीट्यूड तो देता है, उसकी वैल्यू तो बताता है कि इस स्पीड से चल रहा है, बट उसकी डायरेक्शन की बात नहीं करता, नहीं करता ना। तो speed does not give the idea of direction of motion, कि जिस डायरेक्शन में motion हो रहा है वो डायरेक्शन कौन सी है उसके बारे में स्पीड हमें बात नहीं करता। स्पीड हमें इसकी बात नहीं करता कि डायरेक्शन क्या है उस motion की, बट वेलोसिटी हमें उस स्पीड के साथ साथ क्या देता है, उस ऑब्जेक्ट की डायरेक्शन के बारे में भी बात करता है। ठीक है, to know the exact position of a moving object, direction should also be known. बिल्कुल जरूरी जरूरत थी। तो वेलोसिटी क्या है? Velocity of a object is the distance travel by it per unit time. अब वेलोसिटी क्या है? वेलोसिटी का क्या है? वेलोसिटी ये बोल रहा है कि जितना डिस्टेंस ट्रेवल किया है ना गिवन डायरेक्शन में, ठीक है, उससे displacement upon time, displacement upon time. तो वेलोसिटी क्या है? वेलोसिटी है कि जो डिस्टेंस ट्रेवल किया किसी गिवन डायरेक्शन में, है ना, अगर हम उससे डिवाइड करेंगे जो उसने टाइम टेकन किया, जो इतना टाइम लिया, तो हमारे सामने आ जाएगी वेलोसिटी। वेलोसिटी स्पीड की मैग्नीट्यूड के साथ साथ उसके डायरेक्शन की भी बात करता है।
बिल्कुल सही है। यहां अगर मैं बात करूं वेलोसिटी, वेलोसिटी में हम लोग क्या है, वेलोसिटी के बारे में जब बात करेंगे तो हमारे दिमाग में ये फॉर्मूला आना चाहिए, ठीक है। लेकिन इसके साथ साथ हम डायरेक्शन की बात करते हैं। इसका मतलब वेलोसिटी कैसी क्वांटिटी है, स्केलर या वेक्टर? बिल्कुल सही है, ये वेक्टर क्वांटिटी है क्योंकि ये क्या कर रहा है, मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन की भी बात कर रहा है। तो स्पीड और वेलोसिटी की जब बात करते हैं तो हमारे सामने बिल्कुल क्लियर होता है कि स्पीड क्या है और वेलोसिटी क्या है। आज के लेक्चर में हमने बहुत सारी चीजों को डिस्कस किया और उन चीजों को भी डिस्कस किया जो हमारे एक ऐसे कॉन्सेप्ट जैसे फिजिकल क्वांटिटी, displacement, ठीक है, उसके बाद में हमारे स्टेट ऑफ पोजीशन, रेस्ट क्या है, motion क्या होता है, motion में रेफरेंस पॉइंट, ओरिजिन पॉइंट के बारे में देखा, फिजिकल क्वांटिटीज के बारे में बात की, scalar quantity, vector quantity, system of units क्या होती है उनके बारे में देखा। ये बहुत बेसिक लेक्चर था जहां मुझे ये कवर करना था कि चीजें कैसे शुरू होती हैं, कैसे शुरू होती हैं, एनसीईआरटी में कैसे शुरू होंगी। देखिए हमारा मेन पर्पस, देखो ये दो तरीके से पढ़ी जा सकते हैं, या तो मैं आपकी इंपॉर्टेंट फैक्ट निकालूं और सीधा आपके सामने रखूं, लेकिन मैंने यहाँ ज्यादा प्रेफर किया है वन टू वन, क्योंकि साइंस और सब्जेक्ट से इसीलिए डिफरेंट है। अगर मान लीजिए मैं एक छोटे से पॉइंट की बात करता हूं, जैसे एनसीईआरटी में जब आप नाइन्थ क्लास के एनसीईआरटी की बात करते हैं और motion टॉपिक की बात करते हैं, इसमें कहीं भी गिवन नहीं है कि क्या आपको यहाँ पर फिजिकल क्वांटिटी की बात करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, ठीक है, सिस्टम और यूनिट्स की बात करनी चाहिए या नहीं चाहिए, क्लास नाइन्थ में नहीं है, लेकिन अदर क्लासेस में इसका डिस्कशन किया है। तो मैंने वहां से जब यहाँ मैंने यूनिट्स की बात की, जब मैंने यहाँ ऐसा यूनिट की बात की, जब यहाँ मैंने फिजिकल क्वांटिटी की बात की, तो मैंने उनको मेंशन किया ताकि फैक्ट आपके सामने हो। एनसीईआरटी में हमारा मेन पर्पज रहेगा लाइन टू लाइन हर एक वर्ड का मतलब पता होना। जैसे आज के लेक्चर में मुझे जो लगता है आपने क्या-क्या पॉइंट्स सीखे, वो सबसे इंपॉर्टेंट रेस्ट क्या होती है, ठीक है, motion क्या होता है, दोनों चीजें देखी आपने, ठीक है। उसके बाद आपने देखा फिजिकल क्वांटिटीज क्या है, स्केलर क्वांटिटीज क्या है, वेक्टर क्वांटिटीज क्या है, ठीक है। एसआई यूनिट्स के बारे में बात की, सिस्टम ऑफ यूनिट्स के बारे में हमने बात की, उसके बाद हमने स्पीड के बारे में बात की, ठीक है, हमने वेलोसिटी के बारे में बात की, हमने यूनिफॉर्म motion और नॉन यूनिफॉर्म motion के हमने बारे में बात की, ठीक है, हमने स्ट्रेट लाइन motion की बात की, स्ट्रेट लाइन motion की हमने बात की, ठीक है। इसके बाद हमने स्ट्रेट लाइन motion के बाद हमने एवरेज स्पीड को बताया कि कैसे कैलकुलेट करेंगे, ठीक है, उसके बारे में बात की। अब हम बात करेंगे कि वेलोसिटी में जो चेंजेस हैं वो क्या होंगे, ठीक है, उसके बारे में बात करेंगे। छोटे-छोटे जो पॉइंट्स हैं उनको डिस्कस करते हुए चीज़ों को चलेंगे ताकि ये टॉपिक आपके दो पार्ट्स में पूरा होगा। बहुत बेसिक से लेकर चल रहा हूँ हर एक पॉइंट का। मुझे पता है हो सकता है कि कुछ स्टूडेंटों को जो साइंस बैकग्राउंड से होते हैं उनके लिए थोड़ी चीज़ें शुरुआत में आसान हो, लेकिन जैसे जैसे आप क्लास 9 टेंथ पूरे चैप्टर को कवर करते हुए चलेंगे, पूरी बायोलॉजी को बड़े स्केल पे देखेंगे, पूरी फिजिक्स को देखेंगे, केमिस्ट्री को कवर करेंगे, तो I think सारे कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो जाएंगे, आपके बहुत सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। और मैंने, मैं आपको दिखा नहीं सकता हूँ, वैसे मैंने कम से कम 5 टू 6 बुक को रिव्यू कर लिया है, पूरे पीसेस के क्वेश्चंस देख लिए हैं, कैसे पूछे जा रहे हैं, क्या है, कहाँ। देखो मुझ मैं चाहूँ तो हम चाहते तो एमसीक्यू लाते आपको सोल्व करते हो, ठीक है, लेकिन मैं चाहता हूं कि आप उस क्वेश्चन को क्यों नहीं कर पा रहे थे, उस लाइन को हमने कौन सी क्लास में पढ़ा है, कहां से हम रिलेट करेंगे, हर एक चीज को बताऊंगा। पीवाईक्यू भी आपको बताऊंगा साथ में, ठीक है, पीवाईक्यू भी आपको साथ में बताऊंगा। जैसे लेक्चर होगा, लेक्चर के एंड में मैं आपको पीवाईक्यू बताऊंगा कि पीसीएस में इस चैप्टर में से ये पूछा जा रहा है और यहां हम फंस रहे थे और हमें ये सीखकर आगे निकलना है, ठीक है। So thank you everyone, bye bye, take care.